Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको वन टू ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी kaftan Dress बनाना सिखा रहे हैं, जिसमें हमने चारों तरफ लेस लगाई है। इसमें 1.10 सेंटीमीटर फैब्रिक हमने लिया है। यहाँ पर kaftan के लिए हमने दो पीस ले लिए हैं, जिसकी लेंथ 19 इंच है और चौड़ाई में ये 20 इंच है। अब हम इसको फोल्ड करके रख लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर हमारी हो गई है। नेक की चौड़ाई हमें यहाँ पर 2 इंच रखनी है और लेंथ में इसको हमें 1.5 इंच रखना है। अब हम इसमें ऐसे करते हुए गोलाई कर लेते हैं। यहाँ से हल्का सा शोल्डर पर से हम तिरछा निशान लगा देते हैं, इससे शोल्डर की फिटिंग अच्छी आती है। नीचे की साइड से हम इसमें 3 इंच का ऐसे निशान लगा देते हैं और इसमें गोलाई कर देते हैं, जिससे इसका डिज़ाइन और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसमें बस सिर्फ थोड़ा सा ही कटिंग करना है, शोल्डर आर्म होल वगैरह हमें इसमें कटिंग नहीं करने हैं। नेक भी यहाँ पर हमने इसका कटिंग कर लिया है। अब एक पीस हम इसमें से अलग कर देते हैं और एक पीस को डबल कर लेते हैं। यहाँ पर 2 इंच का फ्रंट नेक हम और कटिंग कर लेते हैं। इसमें हल्की सी वी शेप में गोलाई करते हुए हम इसको काट देते हैं। बीच से हम इसका 3 इंच का ऐसे करते हुए निशान लगा लेते हैं और इसको काट देते हैं, जिससे बेबी को पहनने में परेशानी ना हो। ये फ्रंट साइड से हम थोड़ा सा नेक इसका खुला हुआ बनाएंगे। ये देखिए, नेक यहाँ पर हमने इसका खोल दिया है। ये 2 एंड 4 इंच की हमने स्ट्रिप ली है। बीच से 3 इंच हम इसको कट कर लेते हैं और यहाँ पर रखकर हमें इसको लगा लेनी है। ये plazo के लिए हमने 2 पीस लिए हैं, जिसकी लेंथ 20 इंच है और चौड़ाई में ये 18 इंच है। अब हम इसको यहाँ से डबल करके रख लेते हैं। 4 लेयर यहाँ पर इसकी हो गई हैं। आसन की चौड़ाई यहाँ से हमें 1.5 इंच लेनी है और लेंथ में इसको हमें 10 इंच रखना है। फ्रेंड्स, हम इसका आसन थोड़ा सा ज़्यादा रख रहे हैं क्योंकि छोटे बच्चों को हम डायपर वगैरह पहनाते हैं, जिससे आसन इसका टाइट नहीं होता है। यहाँ पर हमने निशान लगा लिया है। अब हम इसमें गोलाई कर देते हैं। नीचे की साइड से हम 2 इंच पर इस पर मोहरी का निशान लगा लेते हैं और ऊपर तक इसको ऐसे करते हुए मिला लेते हैं। आप चाहे तो इसकी मोहरी और कम भी कर सकते हैं। यहाँ पर नेफे पर हम 1.5 इंच का निशान लगा देते हैं लास्टिक डालने के लिए। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आसन हमने इसका थोड़ा ज़्यादा रखा हुआ है। plazo यहाँ पर हमारा कटकर तैयार हो गया है।
अब ऐसे ही हम पूरे इस पर निशान लगा लेते हैं, जिससे हमारी इलास्टिक जब फोल्ड करें हम तो बिल्कुल बराबर आए। नीचे से वन इंच का फोल्ड करने के लिए हम निशान लगा देते हैं। इसको ऐसे करते हुए हमें नीचे से फोल्ड करना है। ये हमने दोनों पीस मिला के प्लाजो के रख लिए हैं। हासन पर हम इसके सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमेशा हमें डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे जब हम बेबी को पहनाते हैं तो जल्दी से ये उधड़ते नहीं हैं। अब दूसरे आसन पर भी हमें यहाँ पर ऐसे ही सिलाई लगाकर इसको तैयार कर लेना है। अब इसका नेफा हम फोल्ड कर लेते हैं। नेफे को चारों तरफ से हमें फोल्ड कर देना है और एक जगह से टू इंच के करीब हमें इसको छोड़ देना है, जिसमें को हम लास्टिक इसके अंदर की साइड को डाल सकें। ये देखिए, यहाँ से हमने इसको टू इंच के करीब खुला छोड़ दिया है। ये हमने यहाँ पर सिक्सटीन इंच की लास्टिक ली है। इसको हम इस तरीके से करते हुए अंदर की साइड को इसको डाल देते हैं। पीछे की साइड से लास्टिक को हमें खींचते रहना है। यहाँ पर हमने इसको निकाल ली है, पिन को निकाल लिया है। अब हम इसको सीधा करते हुए एक दूसरे के ऊपर रख लेते हैं और यहाँ पर दो से तीन सिलाई लगा देते हैं, जिससे नेफे के अंदर जाकर ये खुले नहीं। अब खुले हुए हिस्से पर हम इसके सिलाई लगा देते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, लास्टिक हमारी डल गई है। फ्रेंड्स, इसके बीच में लास्टिक के हम एक सिलाई लगा रहे हैं, जिससे ये पहनकर बेबी के मुड़ती नहीं है। अगर आप इस Dress को बना रहे हैं तो ये सिलाई बीच में लास्टिक के ज़रूर लगाइएगा, आपकी लास्टिक पहनने के बाद बेबी के मुड़ेगी नहीं। नीचे की साइड से ये मोहरी हम ऐसे करते हुए फोल्ड कर लेते हैं। दूसरी मोहरी भी हमें ऐसे ही सेम अपनी फोल्ड करके तैयार कर लेनी है। यहाँ से भी हम ऐसे ही फोल्ड कर लेते हैं। दोनों मोहरी हमने फोल्ड कर ली है। अब यहाँ पर हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर भी हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे पहनने के बाद ये जल्दी से उधड़ते नहीं हैं। इसीलिए घर में सिले हुए हमारे कपड़े बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, क्योंकि वो जल्दी से उधड़ते नहीं हैं। ये plazo हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब ये हमारा फ्रंट नेक है। ये पट्टी को हम इसके ऊपर ऐसे करते हुए रख लेते हैं और यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। अब दूसरी साइड में इसको हम पलट लेते हैं। यहाँ पर भी हमने सिलाई लगा दी है। बीच में हल्का सा हम कट लगा लेते हैं और सभी फैब्रिक इसके नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए और हमें दूसरी साइड में इसको मोड़ने में परेशानी ना हो। अब हम इसको इस साइड से ऐसे करते हुए मोड़ लेते हैं और इसके ऊपर सिलाई लगा देते हैं। नीचे की साइड से हमें इसको चकोर करना है।
फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए, यहाँ पर पट्टी हमने बीच में इसके लगा दी है। अब हम इसका दूसरा पीस ले लेते हैं और शोल्डर पर सिलाई लगा लेते हैं। यहाँ पर भी हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए। शोल्डर पर हमने यहाँ पर सिलाई अपने लगा ली है। अब जो इसका नेक है उस पर हमें पट्टी लगानी है। तो ये रेब की पट्टी हमने काटी हुई है वन इंच की चौड़ाई की। इसको हमें बहुत ढीला ढीला छोड़ते हुए लगाना है, कहीं से भी खींचना नहीं है। और अंदर की सिलाई भी हमें पट्टी की हमेशा बिल्कुल बराबर लगानी चाहिए, जिससे हमारी नेक की शेप बहुत ज़्यादा प्यारी आती है। अब हमें इसमें हल्के हल्के से कट लगा लेने हैं चारों तरफ। कट लगाते समय ध्यान रखें कि आपकी सिलाई कटे नहीं। इसको हम फोल्ड कर लेते हैं सभी फैब्रिक इसके अंदर की साइड को करते हुए और इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप पट्टी लगाएंगी तो आपकी पट्टी की शेप बहुत ज़्यादा नेक की बहुत ज़्यादा प्यारी बनकर तैयार होगी। ये यहाँ पर चारों तरफ हमने पट्टी लगा दी है। थोड़ा सा जो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक शुरू में छोड़ा हुआ है उसको हम अंदर की साइड को फोल्ड कर लेते हैं और इस पर एक फ़ाइनल सिलाई हम लगा लेते हैं। अब आप देख सकते हैं सिर्फ पट्टी ही हमारी अंदर की साइड को जा रही है, टॉप का फैब्रिक हमारा अंदर की साइड को नहीं जा रहा है, जिससे हमारी नेक की शेप बहुत ज़्यादा प्यारी आती है। ये देखिए नेक यहाँ पर हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये हमने एक पट्टी ली है, इसको हम डबल करके बारीक सी डोरी बना लेते हैं। आप चाहे तो इस डोरी को पलट कर भी धागे से पलट कर सुई से तैयार कर सकते हैं और इस तरीके से सिलाई लगाकर भी इसको तैयार कर सकते हैं। ये डोरी हमने बना ली है। अब बीच से हम इसको कट कर देते हैं। ये 2.5 इंच की हमने चौड़ाई में और लंबाई में पट्टियाँ ली हैं। इसको हमने गोलाई की शेप काट दिया है। इसमें नीचे की साइड में हम लेस लगा देते हैं, जिससे इसकी लुप्पी की डिज़ाइनिंग बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाती है। ये देखिए यहाँ पर हमने लेस अपनी लगा ली है। अब हम डोरी को अपनी इसके अंदर की साइड को रखते हैं और इसको मशीन से पक्का करते हुए नीचे तक सिलाई हम लगा लेते हैं। नीचे से भी पक्का करते हुए इसको हम पलट लेते हैं। इसी तरीके से हमें दूसरी रुपी भी अपनी तैयार कर लेनी है। ये देखिए दोनों डोरी हमारी तैयार हो गई हैं। अब हम नेक के इस साइड में हाथ की सुई की मदद से इसको लगा देते हैं। दोनों साइड में हमें ये लगा देनी है। ये देखिए डोरी यहाँ पर लगकर तैयार हो गई है। बेबी को पहनाकर हम यहाँ पर एक नोट बांध देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइनिंग नेक की इसकी कितनी प्यारी सी बनकर तैयार हो गई है। अब हम चारों तरफ का हिस्सा इसका बारीक सा फोल्ड कर लेते हैं। बिल्कुल बारीक सी किनारी हमें इसकी फोल्ड करनी है।
यहाँ से हमने इसको सीधा फोल्ड कर लिया है। अब ये देख सकते हैं गोलाई में से हमें इसको हल्का सा ढीला छोड़ते हुए फोल्ड कर लेना है, फैब्रिक को खींचकर फोल्ड नहीं करना है। इसी तरीके से हमें चारों तरफ से अपने फैब्रिक को, टॉप को फोल्ड करके तैयार कर लेना है। ये हमने इसको फोल्ड कर लिया है सभी तरफ से। अब हम इसके किनारे पर यहाँ पर चारों तरफ लेस लगा देते हैं। फ्रेंड्स, ये गोलाई वाला हिस्सा हमारा आ गया है। इसमें से हमें हल्का सा लेस को खींचना है और टॉप को हल्का हल्का सा ढीला छोड़ना है, जिससे हमारी इसकी गोलाई की शेप बहुत ज़्यादा प्यारी आएगी। ये देख सकते हैं लेस यहाँ पर कितनी प्यारी सी गोलाई में भी हमारी लग गई है। चारों तरफ हम इसी तरीके से अपनी लेस को लगा लेते हैं। ये लेस हमने चारों तरफ अपनी लगाकर तैयार कर ली है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने इसको डबल करके योक की लेंथ का निशान लगा लेते हैं, जहाँ पर हमने लास्टिक लगाई है एट इंच का। इस साइड से भी हम एट इंच का निशान लगा लेते हैं और यहाँ से साइड से हमें टू पॉइंट फाइव इंच इस पर निशान लगा देना है फिटिंग के लिए। ये फिटिंग का निशान हमें सीधी साइड पर लगाना है, लेकिन फैब्रिक में चमकता नहीं है तो हम आपको बैक साइड पर लगाकर दिखा रहे हैं। ये हमने निशान मिला दिए हैं। फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ तक के हमें इसमें लास्टिक डालनी है। अब आर्म होल के लिए हम इस पर फाइव इंच का निशान लगा लेते हैं और लेंथ में हमें आर्म होल के बाद लेंथ में फिटिंग के लिए इस पर हमें सेवन इंच का निशान लगा लेना है। इस साइड में भी ऐसे ही हमें यहाँ से आर्म होल फाइव इंच छोड़ देना है और लेंथ में हमें इसको सेवन इंच निशान लगा देना है। ये फ्रेंड्स हमारे साइड के निशान हैं। ये यहाँ पर हमने दो लास्टिक ली है जिसकी चौड़ाई एट इंच है। फ्रेंड्स, आप अपनी बेबी के हिसाब से भी लास्टिक को थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बैक साइड पर हमने आपको निशान लगा कर दिखाए हैं, लेकिन हमें फिटिंग के निशान फ्रंट साइड पे लगाने हैं, तो हम हल्का सा निशान यहाँ पर आपको लगा के दिखाते हैं। आर्म होल की लेंथ हमें इसकी फाइव इंच रखनी है और फिटिंग की लेंथ हमें इसकी सेवन इंच बीच से सीना है। नीचे की साइड से हमें इसमें चाक छोड़ देना है। ये लास्टिक हम आपको रख कर लगा कर दिखा रहे हैं। लास्टिक को हमें बिल्कुल बराबर खींचते हुए, ये देखिए कितनी प्यारी सी यहाँ पर इसमें चुन्नटें आ गई हैं। इसी तरीके से हमें अपनी दूसरी लास्टिक भी लगा लेनी है, सिर्फ बीच के हिस्से पे। साइड का 2.5 इंच हमें इसका छोड़ देना है। दोनों लास्टिक यहाँ पर हमने लगा ली है। अब हम इसको सीधा कर लेते हैं और साइड में से ये जो हमने फिटिंग का निशान लगाया हुआ है, यहाँ पर फिटिंग का निशान हम इस पर, फिटिंग की सिलाई हम इस पर लगा लेते हैं।
फ्रेंड्स, ये Dress आप आसानी से घर पर बना सकती हैं और बहुत थोड़े से फैब्रिक में ये बनकर तैयार हो जाती है। बहुत ही प्यारी सी इसकी डिज़ाइनिंग लगी है बनने के बाद। हमने इसके साथ ये plazo बनाया है और टॉप भी बनाया है। बटरफ्लाई ये टॉप बनकर बहुत ही प्यारा सा kaftan Dress ये तैयार हो गई है। बीच में नेक में इसे डोरी का डिज़ाइन बन गया है, जिससे बेबी को पहनाने में परेशान नहीं होती है। ये plazo इसका तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूल।